जो सनातन अर्थात शास्त्र के वचनों का धारण करके उस मर्यादा को रखते उस मर्यादा पर चला जाए, वही सनातन धर्म है। धर्म रूप स्वरूपाणाम धर्ममूल सनातनम। गीता पाठ सर्वरूपाणि सर्वकार्यम ससिद्ध है गोमय यत्र तो विप्रः, गोमय अग्निहोत्रय, गोमय द्विजश्रेष्ठ गो गीता समाश्रय। नित्याध्ययनं शीलानाम अग्निहोत्रं विशेषतः कर्मणं यत्र रक्षार्थं ब्रह्मचर्यं निवन्तितः। यत्तां व्रजन्तं यतरासमित्यां यतो बुद्धिं प्रशानशीलाः। ज्ञानं प्रबोधायत तत्त्वसारं गीतावपाठं जतमुक्तमार्गं। मुक
दत्त मिश्र जी हैं तो आइए हम इनसे सनातन धर्म श्रीमद् भगवद गीता और ब्रह्मचर्य के बारे में बात करेंगे। तो महाराज आप बहुत स्वागत हमारे चैनल पे। बहुत बहुत स्वागत है।
नमो नमः।
तो महाराज जी हमें ये बताइए कि भगवद गीता क्यों पढ़नी चाहिए?
सनातन धर्म का जो मूल सार है वह श्रीमद्भागवत गीता जी हैं। गीता पढ़ने से मनुष्य के हर प्रकार से उन्नत होती है, धर्म की उन्नत होती है, संस्कार की उन्नत होती है, और यही नहीं अपने माता पिता के प्रति आस्था में प्रगाढ़ता आती है। धर्म रूप स्वरूपाणाम धर्ममूल सनातनम गीता पाठ सर्वरूपाणि सर्वकार्यम ससिद्ध है। सब कार्य की सिद्धि गीता पाठ में हो जाती है। गीता पढ़ने से संस्कार का उद्भव होता है और धर्म पे हमको चलने की एक सन्मार्ग देते हैं, गीता जी देती हैं। कहते हैं धर्मम स्वरूपम यद कर्मनिष्ठा ज्ञानम गुरूणाम परकृत्य कर्म नित्यादशीलम यतवे विनीतम गीता सुशास्त्रम जपन जीव नित्यम। गीता जपने मात्र से, पढ़ने मात्र से उसको हर प्रकार के सम्मान मिलते हैं। अपने माता पिता को सेवा कैसे करना चाहिए, हमें यज्ञ कैसे करना चाहिए, हमें आदर कैसे करना चाहिए, गो की रक्षा कैसे करना चाहिए, गो की सेवा कैसी करनी चाहिए, गो की पूजन कैसी करना चाहिए। गोमय यत्र तो विप्रः गोमय अग्निहोत्रय गोमय द्विजश्रेष्ठ गो गीता समाश्रय। कहते हैं गो, अग्नि और ब्राह्मण यह सब संस्कार केवल गीता जी में ही के ही माध्यम से प्राप्त हो सकता है। यदि हमको यज्ञ करना है तो गो की सेवा करनी है, गो की प्रशंसा करनी है, क्योंकि गोमय सर्व इंद्रियाणि इंद्र वो गो में ही सभी देवता लोग निवास करते हैं। तो गो की सेवा करने से हमारा हर प्रकार की उत्थान होता है, इसलिए गो की रक्षा करना चाहिए, गो पूजा करना चाहिए। सनातन का प्रथम धर्म है गो की सेवा करना, गो की रक्षा करना। और गो पे किसी प्रकार का अविकृति ना हो, यदि किसी प्रकार का अविकृति होती है, किसी प्रकार का दोष होता है, उस पर अवलंबन रोकना चाहिए। सनातन धर्म का प्रथम लक्षण यही है कि गीता पाठ का अध्ययन करे, और उसी अध्ययन से अपने परिवार में सन्मार्ग बताए, सब लोग मिलजुल के रहें, सब में एकता आए, एकता की मार्ग देते हैं वो गीता जी हैं। हमें सनातन धर्म को कैसा रहना चाहिए, हम, हमें बड़ों के आदर करना चाहिए, गुरु के यहाँ जाना चाहिए। शास्त्र संबंधी यदि हमको प्रश्न नहीं समझ में आता तो गुरुजनों से पूछना चाहिए, इसका सन्मार्ग देते ही हैं गीता जी। धर्म स्वरूप त्यजत्वम तनिष्ठाम जत सर्वरूपम गीता मया शास्त्रमय कर्तरीश्च। जब ज्ञान और पितरों के भी मुक्त देने वाली जो शास्त्र है वो गीता जी हैं। और यही नहीं, गीता जी में तो यहाँ तक कहा गया कि यदि पशु पक्षी चींटी जो भी सुनते हैं सबको भगवान गीता जी माता गति दे देती हैं। ज्ञानमय यत्रो गीता, वो गंगा है, अमृतमय जो तटस्थ तत्व स्वरूप है वह गीता जी हैं। गीता के सुनने मात्र से, पढ़ने मात्र से और उसमें ब्रह्मचर्य की हर परिकल्पनाएं, हर प्रकार के सिद्धांत उसमें दर्शाती हैं कि नित्याध्ययनम शीलानाम अग्निहोत्रम विशेषतः कर्मणम यत्र रक्षार्थम ब्रह्मचर्यम निमंत्रितः। ब्रह्मचारी को सूर्योदय के पूर्व जगे, नित्य हर्निश होम आदि करे, ऋषि आदि तर्पण करे और वेद नित्य पारायण करे और शास्त्र के पथ पर चले, प्रथम ब्रह्मचर्य का प्रतिकरण है। द्वितीय करण में अपने सूर्य की उपासना करे। ब्रह्मचर्य सुवर्चस्य सवितुर्मेव भासतम सवितुर्भासितम एव गीता पाठ यतो ब्रजंती। गीता पढ़ने से मुक्ति और साथ साथ सिद्धांत को जो प्रदान करती है वह गीता जी हैं। गीता ऐसा कोई ऐसा मार्ग नहीं है। रोग धर्म नित्यम गीता पाठम कर्तरी, जो गीता पाठ करता है उसको यहाँ कभी रोग का आगमन नहीं हो सकता है। घर में विगलता नहीं, घर में विखंडता नहीं आती है, घर में हर प्रकार की एकता लाती है, वह गीता जी हैं। गीता वह शास्त्र है जिससे सदमार्ग, सद्बुद्धि, सद प्रकार की प्रकाशमान होने वाला जो पुंज है, ज्योतिर्मय जो ज्ञान तत्व है, वह गीता जी हैं। जो ब्रह्मचर्य के हर पद पर चलने के लिए सन्मार्ग देती हैं, वह गीता जी हैं। जो विद्वानों को सन्मार्ग पर ले जाती हैं, मूर्खों को भी बताने में समर्थता रखती हैं, वह गीता जी हैं। ज्ञान मार्ग मोक्षय, ज्ञान मार्ग और वैराग्य मार्ग और साध्य मार्ग और साधन मार्ग को प्रदान करने वाली वह गीता जी हैं। कहते हैं ज्ञान यज्ञम च बोधाय यत्र ध्यानामशीलकम बुद्धि विद्या प्रशस्तानाम गीता पाठम ममूर्धनि। गीता पाठ पढ़ने वाले को ज्ञान मिल जाता है और वैराग्य की भी उस, उसको बोध हो जाता है और वैराग्य के साथ साथ भक्ति उनके पास चली जाती है। जिस तरह वृक्ष लगाते हैं और जल देते हैं तो वृक्ष का क्या होता है, उद्भव हो जाता, बढ़ते बढ़ते उससे फल लग जाते हैं। अब फल होने से हम लोग का रसपान करने का अवसर मिलता है और और दूसरा उससे छाया मिलता है। गीता जी वह वृक्ष हैं, यत्ताम व्रजंतम यतरा समित्याम यतो बुद्धिं प्रशानशील।
ज्ञानम प्रबोधायत तत्वसारम गीतावपाठम जतमुक्त मार्गम। मुक्ति गीता पढ़ने वह वृक्ष है जिस फल तो देती ही है लेकिन छाया भी देती हैं और सबको अंधकार से प्रकाश को ले जाने वाला जो मार्ग वह गीता जी हैं। ब्रह्मचर्यम गृहस्थस्य वानप्रस्थि तदश्रमः यतकर्माणि चतुराश्रम संश्रय कहते हैं। सौनक संहिता में सौनक ऋषि का वाक्य है कि जो गीता पाठ करता है उस चारों आश्रम में जाने का मार्ग मिल जाता है, क्योंकि ज्ञानमय गुरु का बोधकत्व कराती हैं गीता जी। जब तक गीता आप नहीं पढ़ेंगे तब तक बोध नहीं होगा, क्योंकि बोध होना अति आवश्यक है। सनातनम सत्यम स्वरूपम सत्य सनातनस्य सत्तत्वबोधा तव तत्वबोधम ज्ञान प्रमेयम तव सारमेकम गीता पाठम मोहर ब्रजंती। बार बार पढ़ने से हमारे सन्मार्ग देती हैं और सतपथ पर चलने की प्रेरणा करती हैं, वह गीता जी हैं।
तो महाराज जी आपसे दूसरा अंतिम प्रश्न हमारा ये रहेगा कि सनातन धर्म क्या है?
हाँ अवश्य ही। पहले तो हम सनातन को समझें। सत्य धारणा, सत्यवृत्ति और सत्य पथ ग्रहित करना, उस मार्ग पर चलना ही सनातन है। सत्य सनातन भगवान नारायण है और उनके कहा हुआ वाच वाणी और उस पथ पर चलना ही सनातन है। जो सनातन अर्थात शास्त्र के वचनों का धारण करके उस मर्यादा को रखते उस मर्यादा पर चला जाए, वही सनातन धर्म है। धारेति धर्म, किसको धारण करना चाहिए? तो सत्य को धारण करना चाहिए। हमारा सत्य क्या है? तो सत्य है कि हमें अपने बड़ों का आदर करें, अपने शास्त्र के मर्यादा में रहें, मर्यादा करें और अपने ऊंच नीच नहीं देखें, सबको एक साथ मिलकर चलने का बोधत्व कराएं। सब हम ये ना कहें कि वो छोटा है वह बड़ा, ये ऐसा नहीं। धर्मम स्वरूपम यत कल्प वृक्षम, वृक्ष कभी छोटा हो या बड़ा हो, है तो वृक्ष ही। इसको समाधान करती है गीता जी। और जो उस गीता जी को जो ज्ञानमय तत्व है वही सनातन है, जो सत्य का बोध कराता है। हमें आचरण कैसे करना चाहिए, अपने बड़ों के साथ व्यवहार कैसे रखना चाहिए, अपने यज्ञ कैसे करें, तप कैसे करें, साधन सब मार्ग गीता जी में है। सनातन वह है जो सत्यवृत्ति को धारण कराए, सत्य ज्ञान को प्रदान करे, सतबोध करा दे और सदगुरु का पहचान कराने वाला जो है वह सनातन है।
तो महाराज जी ने बहुत ज़्यादा बोल दिया धर्म के बारे में, गीता जी के बारे में। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, बहुत धन्यवाद।